Good morning everyone, good morning everyone, good morning. जल्दी से जल्दी बताइए आपको आवाज़ पहुंच रही है? तब तक जो है हम टेलीग्राम चैनल के ऊपर अपनी क्लास शेयर कर देते हैं ताकि बाकी बच्चे भी हमारे साथ जुड़ जाएंगे। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सबको गुड मॉर्निंग। ठीक है जी, आवाज़ आ रही है प्रॉपर तरीके से। चलिए करते हैं सेशन को स्टार्ट। ओके चलिए जी, सो बढ़ते हैं जी आगे अपने सेशन में। तो आज हम डिस्कस करेंगे उड़ीसा सिविल सर्विसेज के लिए कुछ क्वेश्चंस। आज हम डिस्कस करेंगे सेट नंबर फाइव और इस वीडियो को लेकर आ रहा हूँ मैं, मेरा नाम है Dr Vipan Goyal. आ, कल जो है आ, एक गुजरात पीसीएस का कुछ पेपर था, ठीक है, जीपीएससी का पेपर था और एक एमपीएससी का महाराष्ट्र का पेपर था। तो जितने भी हम पेड कोर्सेज़ के अंदर क्लासेस करते हैं जो हमारे यूट्यूब से बहुत बच्चों को फ़ायदा हुआ है। डायरेक्टली मैंने हमेशा आपको एक चीज़ बताई है कि डायरेक्टली क्वेश्चन नहीं आते, हमेशा इनडायरेक्टली क्वेश्चन आते हैं, लेकिन आए हमारे तरफ से ही हैं। जितने भी हम क्वेश्चन डिस्कस करते हैं उनकी एक्सप्लेनेशंस, उनकी एक्सप्लेनेशन से ही बहुत सारे क्वेश्चन पेपर में देखने को आपको मिले हैं और बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया था मेरे को कि हमारा क्वेश्चन, हमारे पेपर बहुत अच्छे हुए, ठीक है। और महाराष्ट्र से और गुजरात से दो स्टेट्स का पेपर था कल सिविल सर्विसेज का, तो दोनों बड़े खुश थे बच्चे। सो कोई बात नहीं, जैसे आप कर रहे हो करते रहो, पढ़ते रहो, लेकिन मैंने हमेशा आपको एक बात बताई है, revision is very important. Question पढ़ना इंपॉर्टेंट नहीं होता, क्वेश्चन के साथ जो एक्सप्लेनेशन जुड़ी होती है उसको पढ़ना बहुत ज़रूरी होता है। चाहे वो मेरी पेड क्लासेस पढ़ रहे हो आप लोग, चाहे मेरा यूट्यूब क्लासेस पढ़ रहे हो, कोई भी मेरी क्लासेस पढ़ रहे हो, तो क्वेश्चन के ऊपर फोकस ना करके, ठीक है क्वेश्चन तो देखो ही देखो, साथ में एक्सप्लेनेशन को बहुत ध्यान से सुनना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो बढ़ते हैं जी आगे।
तो आज हम सेट फाइव डिस्कस करने जा रहे हैं और मेरा नाम है Dr Vipan Goyal, आप सबको पता ही है। और आगे बढ़ते हैं जी। आगे बढ़ने से पहले आपको मैं बता दूं, टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको फॉलो करना यहाँ पे ज़रूरी है Dr Vipan Goyal के नाम से। और यहाँ पे जितनी भी मेरी वीडियो क्लासेस होती हैं वो प्लस पेड कोर्सेज की जानकारी, पीडीएफ्स, और जो मैंने आपको Current Affairs का बोला था कि Current Affairs आएगा तो कल हमारा जो है लॉन्ग एक सेशन होगा, दो तीन घंटे का सेशन होगा, वो भी आप देख लेना, ठीक है। कल मॉर्निंग में बेस्ट फाइव हंड्रेड का पार्ट वन आएगा, बेस्ट फाइव हंड्रेड का पार्ट वन आएगा, ध्यान से समझ आया। जनवरी से मार्च तक के बेस्ट फाइव हंड्रेड क्वेश्चंस कल आएंगे, पहला सेट आएगा, तो देख लेना उस क्लास को, क्लियर, ठीक है जी। और बाकी आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर पर्सनली कनेक्ट कर सकते हैं यहाँ पे Dr Vipan Goyal के नाम से। और मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, the first is the ten thousand MCQ course, जिसके अंदर हम चैप्टर वाइज जो है प्रॉपर तरीके से एमसीक्यू डिस्कस करते हैं। और यहाँ पे चैप्टर वाइज एमसीक्यू तो है ही हैं, लेकिन इसमें जो ऑलरेडी आप बहुत कहते हैं कि डिस्काउंट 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 की बात करते हैं, तो यहाँ पे विपन फिफ्टीन V I P A N fifteen code लगाएंगे तो आपको ये fifty percent plus fifteen fifty plus fifteen percent जो भी ये डिस्काउंट है वो आपको मिल जाएगा थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च तक। विपन फिफ्टीन लगाएंगे तो डिस्काउंट मिलेगा, ये ध्यान रखना, ये वाला कोड, ठीक है। पहले लगाते थे विपन टेन, अब विपन फिफ्टीन है, ध्यान रखना। और दूसरा कोर्स है जी हमारा जीएस कोर्स, जो पूरा का पूरा हमारा थियरी कोर्स है, इसके अंदर ये वाला कूपन कोड लगाना है आपको। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगेन बता दूं, आप इन कोर्सेज को परचेज कहां से कर सकते हो। दो जगह से कर सकते हो, StudyIQ ऐप से कर सकते हैं या फिर वेबसाइट से StudyIQ डॉट कॉम। जैसे ही आप इनको खोलते हैं, जैसे ही आप इनको ओपन करेंगे, आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा होम पेज। यहाँ पे आपको दिखेगा बेस्ट सेलिंग कोर्सेज, यहाँ पे व्यू ऑल का बटन, इस व्यू ऑल के बटन को दबाना, इस व्यू ऑल के बटन को दबाना। जैसे ही दबाएंगे टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स आपको दिखेगा तीसरे नंबर के ऊपर, और जीएस कोर्स आपको नजर आएगा चौथे नंबर के ऊपर। अगर आपका कोई भी exam है, किसी भी गवर्नमेंट exam, पूरे इंडिया का कोई भी exam है, अगर आपका तीन चार महीने में exam है और आपको जीएस थोड़ा बहुत भी अच्छे से पता है तो आप टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स की तरफ जाइए। अगर आपको बिल्कुल भी एबीसी भी नहीं पता जीएस में और आप नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, हो सकता है कि दो साल बाद प्रिपेयर करना होगा आप लोगों को, काफ़ी स्टूडेंट्स ऐसे भी होते हैं, तो पहले जीएस कोर्स से आपके कॉन्सेप्ट क्लियर कीजिए, ठीक है। अगर आपके थोड़े बहुत भी जीएस पता है तो सीधा टेन थाउजेंड में जाइए। जो बच्चे के पास जीएस कोर्स है उसको इंप्लीमेंट करने के लिए टेन थाउजेंड में जाना ही पड़ेगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। क्योंकि जीएस कोर्स में हम टॉपिक को समझाते हैं कि टॉपिक है क्या, लेकिन उनकी इंप्लीमेंटेशन हमेशा एमसीक्यूज में होती है, ध्यान रखना इस चीज़ का, क्लियर। चलते हैं जी आगे, चलिए जी अगला देखिए, तो स्टार्ट विद द फर्स्ट. बहुत बढ़िया, अगर आपका पेपर जो है गुजरात पीसीएस का बहुत अच्छा गया, बहुत अच्छी बात है।
शर्ट बहुत ढीला है <laughs> शर्ट बहुत ढीला हो गया है। <laughs> ओके, क्वेश्चन देखिए जी क्या है, who is the first non Indian to receive the Bharat Ratna. पहला पर्सन जो नॉन इंडियन है जिनको भारत रत्न मिला है वो कौन है? भारत रत्न जो नॉन इंडियन है वो किसको मिला है? पहली बात तो भारत रत्न जो है आपका हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड, ठीक है, हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड देखने को आपको मिलता है। 1954 में ये आपको स्टार्ट हुआ था। उस टाइम पे तीन भारतीयों को मिला था, सी राजगोपालाचार्य, सर्वपल्ली राधाकृष्णन, सी वी रमन, ठीक है, इन तीन लोगों को जो है ये अवार्ड दिया गया था, हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड। लेकिन क्वेश्चन क्या है, पहले नॉन इंडियन कौन थे? तो वो थे खान अब्दुल गफ्फार खान। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा right answer, Khan Abdul Ghaffar Khan. Clear हो गया, सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। क्लियर। अब यहाँ पे जो मदर टेरेसा है, मदर टेरेसा ने हमारी जो है इंडिया की सिटीजनशिप ले ली थी अदरवाइज, ठीक है, और मदर टेरेसा वो हैं जिनको पहला नोबेल पुरस्कार मिला था फीमेल कैटेगरी के अंदर, नोबेल पुरस्कार, ये ध्यान रखना है आपको। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा खान अब्दुल गफ्फार खान, पहले फॉरेनर, पहले पर्सन जिनको भारत रत्न मिला था, पहले नॉन इंडियन। खान अब्दुल गफ्फार खान जो हैं पेशावर से बिलोंग करते हैं, पेशावर से, और इन्होंने नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंस के अंदर जो है स्टार्ट की थी क्या, that is that is आपका सिविल सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, सविनय अवज्ञा आंदोलन गांधी जी के साथ इन्होंने किया था। लेकिन इन्होंने किया था north west frontier province Peshawar में। और ये जो है रेड कलर की शर्ट पहनते थे, रेड शर्ट्स इनको कहा जाता था, और ये बिलोंग करते थे खुदाई खिदमतगर ऑर्गेनाइजेशन से, खुदाई खिदमतगर इस ऑर्गेनाइजेशन से जो है बिलोंग करते थे। और इनको सीमांत गांधी, फ्रंटियर गांधी के नाम से भी हम जानते हैं। खान अब्दुल गफ्फार खान को फ्रंटियर गांधी के नाम से भी हम जानते हैं, सीमांत गांधी के नाम से भी हम जानते हैं। समझ आया? क्लियर हो गया आप लोगों को? समझ आया जी? तो आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, खान अब्दुल गफ्फार खान। चलिए जी अगला देखिए, अगला क्वेश्चन बताइए क्या बनेगा। मैक्सिमम एरिया बताइए under the forest cover, maximum area जो है फॉरेस्ट कवर में कौन सी स्टेट का है, जल्दी से जल्दी बताइए जी। चलिए जी, maximum area under the forest cover. पहली बात तो मैंने आपको बताया कि फॉरेस्ट जो है आपका कंकरेंट लिस्ट में आता है, समवर्ती सूची में आता है, कंकरेंट लिस्ट में, जिसमें आपका सेंटर और स्टेट दोनों मिलकर कानून बनाते हैं। और ये फॉरेस्ट कवर जो है पह, पहले फॉरेस्ट जो होता था स्टेट सब्जेक्ट होता था, फिर इसको कंकरेंट लिस्ट में डाल दिया गया था समवर्ती सूची में। और आपको बताया था फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 के अकॉर्डिंग पांच सब्जेक्ट जो हैं हमने स्टेट लिस्ट से कहाँ पे डाल दिए थे, कंकरेंट लिस्ट में डाल दिए थे, जहाँ पे सेंटर और स्टेट दोनों मिलकर कानून बनाती है। और वो पांच सब्जेक्ट थे forest, education, weight and measures, clear, forest, education, weight and measures, और forest, education, weight and measures, और कौन सा, administration of justice, administration of justice and wild life, protection of wild life, ठीक है। तो ये पांच सब्जेक्ट को चेंज किया गया था आपका, स्टेट लिस्ट से कंकरेंट लिस्ट में डाल दिया गया था। समझ आया आप लोगों को। और यहाँ पे बात है कि मैक्सिमम फॉरेस्ट एरिया जो है कहाँ पे देखने को आपको मिलता है जी। मैक्सिमम फॉरेस्ट एरिया जो है आपका है that is in the Madhya Pradesh. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, क्योंकि इन्होंने एरिया पूछा है तो आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। फॉरेस्ट पॉलिसी पूछी जा सकती है आपको, फॉरेस्ट पॉलिसी एक्ट जो है आपका 1988, 1988 का आपका फॉरेस्ट पॉलिसी वाला पार्ट था। समझ आया जी? जी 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 बिल्कुल, हाँ, फॉरेस्ट, नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी 1988 की थी। अब बात करते हैं फॉरेस्ट रिसर्च डिपार्टमेंट कहाँ पे आपका, देहरादून के अंदर है। देहरादून उत्तराखंड की कैपिटल है। देहरादून में सर्वे ऑफ इंडिया के हेडक्वार्टर हैं, इंडियन मिलिट्री एकेडमी के भी हेडक्वार्टर हैं और पेट्रोकेमिकल के लिए भी हेडक्वार्टर आपके देहरादून के अंदर देखने को मिलते हैं। मध्य प्रदेश में एक जगह है आपका पन्ना, पन्ना माइंस है यहाँ पे, पन्ना माइंस जो किसके लिए फेमस है आपके डायमंड के लिए फेमस है, डायमंड के लिए। और इसको जो Panna mines, Panna mines is the diamond. और एक है यहाँ पे पन्ना टाइगर रिजर्व, जिसको यूनेस्को ने अपनी मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम में लगाया था और ये बारहवां आपका बायोस्फीयर प्रोग्राम, बायोस्फीयर जो यूनेस्को के अंडर आ चुका है, ट्वेल्थ वाला बना था यूनेस्को के अंदर। यूनेस्को के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? पेरिस में। और पेरिस में किस और चीज़ के हेडक्वार्टर हैं? OECD के भी हेडक्वार्टर देखने को मिलते हैं। अगर यहाँ पे पूछा है एरिया तो आपका बनाएगा आंसर मध्य प्रदेश। अगर यहाँ पे पूछा होता है परसेंटेज, परसेंटेज कहाँ पे सबसे ज्यादा है तो मिजोरम में। परसेंटेज सबसे ज्यादा कहाँ पे है तो मिजोरम आंसर बन जाता। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। समझ आया जी, बी ऑप्शन मध्य प्रदेश। यहाँ पे देखिए जी, अच्छा हमारा कवर कितना है, 24.56, 24.56% है आपका टोटल फॉरेस्ट कवर हमारा इंडिया के अंदर, जिसमें तीन स्टेट ने देखा देखने को मिला था कि बहुत ज़्यादा इंक्रीज किया है, वो कर्नाटक है, आंध्र प्रदेश है और केरल है। सबसे ज़्यादा जो इंक्रीज देखने को मिला था वो आपका मिला था आपका कर्नाटक के अंदर। सबसे ज़्यादा जो इंक्रीज देखने को मिला था वो कर्नाटक के अंदर देखने को मिला था। लेकिन सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट कवर कहाँ पे है? मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और महाराष्ट्र। और परसेंटेज वाइज मैंने आपको बता ही दिया कि परसेंटेज वाइज पूछा तो आपका मिजोरम आंसर बन जाएगा, परसेंटेज वाइज पूछा तो मिजोरम आंसर बन जाएगा। क्लियर हो गया जी? हाँ, परसेंटेज वाइज मिजोरम। मिजोरम के बाद अगर आपसे पूछ लिया, चलो आपको तीन पूछ लेते हैं कई बार पेपर में। मिजोरम के बाद आता है अरुणाचल, अरुणाचल के बाद आता है आपका मिजोरम, अरुणाचल और मेघालय। ठीक है, ये तीन परसेंटेज वाइज हैं। पहला नंबर मिजोरम का, दूसरा अरुणाचल का, तीसरा मेघालय, परसेंटेज वाइज। यहाँ पे स्टेट वाइज, एरिया वाइज बात करें तो पहला मध्य प्रदेश, देन अरुणाचल प्रदेश। क्लियर?
समझ आया आप लोगों को जी? क्लियर हो गया जी आप लोगों को? चलें आगे, बहुत बढ़िया। अगला आंसर बताइए जी। ये देखो ऐसे क्वेश्चन पेपर में आ जाते हैं, देखो ऐसे क्वेश्चन पेपर में फंस जाते हैं, कुछ भी पूछ लेता है, लेकिन हमें तो करने हैं ना, हाँ एग्जामिनर कुछ भी पूछ सकता है। वैसे तो यूनाइटेड नेशन के वैसे तो 193 मेंबर हैं, 193 थर्ड मेंबर जो था वो था आपका साउथ सुडान, 193 जो था वो साउथ सुडान था, ठीक है। लेकिन इसमें क्या पूछ लिया, एरिट्रिया जो आपका एक सौ बयासीवां मेंबर है यूनाइटेड नेशन का, वो कौन से कॉन्टिनेंट में लोकेट करता है? मतलब बेसिकली वो एरिट्रिया के बारे में पूछना चाहता है कि वो कहाँ पे है, और वो यूनाइटेड नेशन का पार्ट है। यूनाइटेड नेशन 24 अक्टूबर 1945 को बना था और 24 अक्टूबर को हम क्या कहते हैं, यूएन डे कहते हैं। और एफ डी रूजवेल्ट ने जो यूएस के प्रेसिडेंट थे इसका नामांकन किया था, नाम इन्होंने दिया था, नेमिंग इन्होंने करी थी। और इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं, न्यूयॉर्क के इसके अंदर हेडक्वार्टर हैं। नाउ द क्वेश्चन, एरिट्रिया जो है वो कहाँ पे है? एरिट्रिया जो है आपका अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में देखने को मिलता है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। एरिट्रिया जो है आपका बेसिकली कहाँ पे देखने को मिलता है, बिल्कुल अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के अंदर देखने को आपको मिलता है। सो यहाँ पे देखिए जी पार्ट जी, देखो यहाँ पे देखिए जी, ये है आपका एरिट्रिया। एरिट्रिया ये वाला है। एरिट्रिया जो है बाउंड्री किसके साथ शेयर करता है, ये आपका क्वेश्चन मेन बन सकता है। एरिट्रिया जो है यहाँ पे देखो इथोपिया के साथ लिंक करता है, ठीक है, यहाँ पे सूडान के साथ लिंक करता है और जिबूती के साथ लिंक करता है। तीन तीन आपकी स्टेट्स हैं वहां पे जिनको शेयर कर रहा है, सूडान के साथ शेयर कर रहा है, इथोपिया के साथ शेयर कर रहा है और जिबूती के साथ शेयर कर रहा है ये एरिट्रिया। क्लियर हो गया आपको, पहला क्वेश्चन तो आपको ये बन जाएगा। और एरिट्रिया की लोकेशन क्या है, ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है, अफ्रीका के नॉर्थ ईस्ट साइड के ऊपर ये पड़ता है, नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट साइड के ऊपर। और ये कौन सी कोस्ट के ऊपर लगता है, रेड सी की आपकी कोस्ट के ऊपर लगता है, रेड सी की बिल्कुल कोस्ट के ऊपर लगता है। अब रेड सी और यहाँ पे है अरेबियन सी, रेड सी और अरेबियन सी को कौन अलग करता है, गल्फ ऑफ एडन अलग करता है। रेड सी अरेबियन सी से कनेक्ट कहाँ से होता है, गल्फ ऑफ एडन से आपका कनेक्ट होता है। ध्यान रखना, सारे सारे पॉइंट लिखने हैं। I am repeating again, Eritrea आपका अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में है, एरिट्रिया की बाउंड्री है सूडान, इथोपिया, जिबूती के साथ। एरिट्रिया जो है नॉर्थ ईस्ट अफ्रीका में देखने को मिलता है, रेड सी की कोस्ट के ऊपर है। रेड सी और अरेबियन सी कनेक्ट कहां से होते हैं, गल्फ ऑफ एडन से कनेक्ट होते हैं। ये आपको क्लियर हो जाना चाहिए, समझ आया। एक क्वेश्चन आपको पेपर में और पूछा जाता है, वो क्या क्वेश्चन है वो मैं आपको बता देता हूं। वो क्वेश्चन क्या पूछा जाता है आपसे, एक पूछा जाता है आपसे वो हॉर्न ऑफ अफ्रीका के बारे में। Horn of Africa, horn of Africa के अंदर जो है कौन कौन सी कंट्रीज आती हैं, यही आपकी कंट्रीज हैं हॉर्न ऑफ अफ्रीका अफ्रीका में। इसको याद कर लो एक वर्ड से, कई बार पेपर में ऐसे निमोनिक्स याद रह जाते हैं। हॉर्न ऑफ अफ्रीका को याद करना है सीड वर्ड से, seeds, S double E D S, seed से याद करना है। वो कौन कौन सी, एक है एस इज सूडान, ठीक है, E E is Ethiopia and Eritrea, ठीक है, दो ई हो जाएंगे, इथोपिया एंड एरिट्रिया, और उसके बाद डी से जिबूती, ठीक है, और पांचवा है सोमालिया। तो ये पांच कंट्रीज हैं जो आपका हॉर्न ऑफ अफ्रीका के अंदर पार्ट बन जाती हैं। समझ आया आप लोगों को जी? क्लियर हो गया आप लोगों को? तो ये पांच कंट्रीज आपका हॉर्न ऑफ अफ्रीका का भी पार्ट बन जाती हैं। और यहां से आपकी एक रिवर आती है लेक विक्टोरिया, लेक विक्टोरिया यहां से चलती है। चलो वो बाद में डिस्कस करेंगे, बट अदरवाइज आपको ये पांच, चार पांच चीजें जो है पता होनी चाहिए। क्लियर करें आगे। अगला देखो, लखनऊ सेशन जो 1916 का था, ये किसके द्वारा चेयरपर्सन, मतलब इसके चेयरपर्सन कौन थे बताइए? लखनऊ सेशन जो है 1916 का, उसको प्रिसाइड किसने किया था? लखनऊ सेशन जो है, लखनऊ सेशन को हम और क्या कहते हैं आपका हिंदू मुस्लिम यूनिटी के लिए, एक आपका हिंदू मुस्लिम यूनिटी के लिए जो है आपका एक्ट कहते हैं। 1916 का एक्ट था ये, ठीक है। और इस चेयरपर्सन को जो है, इस चीज इस चीज को चेयरपर्सन किसने किया था, मतलब आईएनसी के चेयरपर्सन कौन थे? That is Ambika Charan Majumdar. Ambika Charan Majumdar थे। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? बी ऑप्शन बनेगा right answer, B option, Ambika Charan Majumdar is the correct answer. इसका आंसर इज बी. अब एक चीज मैं आपको बताता हूं, इस पैक्ट को लखनऊ पैक्ट के नाम से भी आप जानते हैं 1916, और इसको हिंदू मुस्लिम यूनिटी के लिए भी आपका एक्ट बोला जाता है, क्योंकि यहाँ पे हिंदू मुस्लिम फिर इकट्ठे हुए थे, मुस्लिम लीग और आईएनसी दोबारा इकट्ठी हुई थी। और इसको दोनों को ज्वाइन करने के लिए जो मेन मेन पर्सन थे, रिस्पॉन्सिबल जो पर्सन थे वो कौन थे? That is Mohammad Ali Jinnah. Mohammad Ali Jinnah ने जो है हिंदू मुस्लिम यूनिटी यहाँ पे करवाई थी, यहाँ पे दोनों को इकट्ठा करवाया था, जिसके लिए सरोजिनी नायडू ने सरोजिनी नायडू ने जो है सरोजिनी नायडू ने मोहम्मद अली जिन्ना को क्या बोला था? Ambassador of Hindu Muslim unity. Ambassador of Hindu Muslim unity के लिए सरोजिनी नायडू ने किसको बोला था? मोहम्मद अली जिन्ना को बोला था। ये स्टार्टिंग में बहुत अच्छे थे, बाद में जो है इन्होंने पाकिस्तान टर्म्स यूज करने लगे, बिल्कुल अलग अलग टर्म यूज करने लगे, सांप्रदायिकता के कम्युनलिज्म के ऊपर बात आने लगी। बट उस टाइम तक मोहम्मद अली जिन्ना सपोर्ट करते आईएनसी को भी और मुस्लिम लीग को भी, ठीक है, तो इसीलिए इनको बोला गया था। एक पर्सन और आता है आपको हिंदू मुस्लिम यूनिटी के लिए बात पूछी तो आपका that is Mohammad Ali Jinnah, और यहाँ पे आपके मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट दोबारा से इकट्ठे हुए थे, मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट, और इनको इकट्ठा करने में जो रिस्पॉन्सिबल थी वो थी आपकी lady that is that is Ireland से जो आई हुई लेडी थी, उनका नाम क्या था, जो आयरलैंड से थी, एनी बेसेंट। एनी बेसेंट ने यहाँ पे जो है दोनों को ज्वाइन करवाया था। तो this is very important again, clear, ये रिस्पॉन्सिबल थी। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? बी ऑप्शन बनेगा right answer, Ambika Charan Majumdar is the correct answer. यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं यहाँ पे, और यहाँ पे लिखा हुआ है रास बिहारी घोष। रास बिहारी घोष जो हैं 1907 के आपके सूरत सेशन के अंदर जो हैं सूरत सेशन के अंदर जो है चेयरपर्सन थे यहाँ पे, ठीक है, कौन? रास बिहारी घोष। और यहाँ पे ही हुआ था आपका मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट जो है स्प्लिट अप हो गए थे, अलग अलग हो गए थे। सूरत जो है आपका ताप्ती रिवर के किनारे के ऊपर है और सूरत को हम बोलते हैं diamond city, diamond city. Clear. एक चीज़ आपको मैं बता दूं, अभी एक हाल फिलहाल में कल परसों बच्चे का मैसेज आया था कि वो मुझे कहता कि सर आपने डायमंड सिटी उसको बोला है, मध्य प्रदेश को बोला है। पहली बात तो diamond city is not the Madhya Pradesh. Madhya Pradesh जो है उसके अंदर एक पन्ना माइंस है जिसको आप क्या कहते हो, डायमंड माइंस कहते हो। लेकिन अगर शहर का नाम पूछा जाता है तो Surat is the diamond city, ये ध्यान रखना, क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा कारोबार होता है सूरत से डायमंड का। और डायमंड जो है आपका किसके किनारे पे है, ताप्ती रिवर के किनारे पे देखने को मिलती है। समझ आया जी? क्लियर हो गया आप लोगों को जी? करते हैं आगे। ये फोटो पता नहीं कैसे लगाई है यहाँ पे, चलो उल्टी लग गई है, चलो कोई दिक्कत नहीं है। Who among the following was a founder of Natal Indian Congress, जो है ये कहाँ पे बनी थी? 1894 में, बिल्कुल 1894 में बनाई गई थी अफ्रीका में, साउथ अफ्रीका में। 1894 में साउथ अफ्रीका के अंदर जो है बनाई गई थी, ठीक है। और किसने बनवाई थी? महात्मा गांधी। महात्मा गांधी इसके जनरल सेक्रेटरी बने थे, जनरल सेक्रेटरी बने थे इस ऑर्गेनाइजेशन के, क्लियर। और दादा अब्दुल्ला, दादा अब्दुल्ला जो थे, दादा अब्दुल्ला और इसके जो थे वो प्रेसिडेंट बने थे। और ये जो है नटाल इंडियन कांग्रेस इसीलिए बनाई गई थी क्योंकि साउथ अफ्रीका में इंडियंस के साथ और जो काले लोग थे उनके साथ जो है काला वर्ड यूज़ होता था उस टाइम पे। मैंने ये जो वर्ड यूज़ किया है डिस्क्रिमिनेशन वर्ड यूज़ किया है। उस टाइम पे ऐसी डिस्क्रिमिनेशन होती थी, रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, गोरा काला ऐसे होता था वर्ड, ठीक है। आज भी बहुत सारी सोसाइटीज़ में, हमारे इंडिया में भी ऐसी चीज़ें चलती है, लेकिन हाँ ठीक है, हमारे आ, हमारे आर्टिकल 15 है जिसमें लिखा गया है कि आपका डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना, वैसे करना नहीं चाहिए आप लोगों को, लेकिन करते हैं लोग तो उसमें आपकी सज़ा भी है, ठीक है, अगर डिस्क्रिमिनेट आप करते हो किसी भी चीज़ के लिए, क्लियर। बट आपको पता होना चाहिए ये रेशियल डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था उस टाइम पे 1894 में, तब जाके जो है ये आपकी नटाल इंडियन कांग्रेस बनाई गई थी साउथ अफ्रीका में बाय द महात्मा गांधी जो जनरल सेक्रेटरी थे और प्रेसिडेंट थे दादा अब्दुल्ला, क्लियर। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो बनेगा डी ऑप्शन, महात्मा गांधी। और महात्मा गांधी जी ने यहाँ पे जो है आपका पहला सत्याग्रह किया था ट्रांसवाल के अंदर, और इनको 1906 1907 में जो है जेल में भी डाला गया था। और ये आपका अगेन सत्याग्रह हुआ था जो भी आ, ये अफ्रीका के अंदर देखने को मिला था। महात्मा गांधी जब हमारे इंडिया में आए थे वो आए थे 9 जनवरी 1915 को।
तो 9 जनवरी को हम एनआरआई डे मनाते हैं, आपका प्रवासी भारतीय दिवस सेलिब्रेट किया जाता है। और उसके बाद गांधी जी ने 1917 में जाके यहाँ पे इंडिया में जो है आपका पहला सत्याग्रह किया था, चंपारण सत्याग्रह, जिसे आप तीन कथिया लगान भी आप कहते हैं। और इस यहाँ पे राजकुमार शुक्ला नाम के पर्सन थे जो गांधी जी को बुला के लेके आए थे यहाँ पे, और गांधी जी ने इंडिया में सत्याग्रह किया था, चंपारण सत्याग्रह। महात्मा गांधी जी ने साउथ अफ्रीका के अंदर ही एक पुस्तक, एक पेपर लिखा था, इंडियन ओपिनियन, ये भी आपको पता होना चाहिए। इंडियन ओपिनियन नाम का पेपर भी यहाँ पे एडिट करते थे। और इंडिया में आके तो यंग इंडिया, नवजीवन, हरिजन, ठीक है, हिंद स्वराज, इन नामों से पेपर भी इन्होंने चलाए थे। My experiment with truth, my experiment with truth जो है इनकी ऑटोबायोग्राफी थी महात्मा गांधी जी की। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा आपका? फोर्थ ऑप्शन बनेगा right answer, Mahatma Gandhi is the correct answer. Clear. Raja Rammohan Roy ji की बात करते हैं तो 1828 के अंदर जो है इन्होंने ब्रह्मो समाज स्थापित किया था। 1829 में इन्होंने चाइल्ड मैरिज, चाइल्ड मैरिज को जो है बैन करवाया था यहाँ पे 1829 में। क्लियर। राजा राममोहन राय जी के जो पेपर हैं वो आपको पता होना चाहिए, गिफ्ट टू मोनोथीस्ट, क्लियर, और संवाद कौमुदी, संवाद कौमुदी, ये इनके पेपर थे। और जो है राजा राम मोहन राय, राजा राजा टाइटल जो है इनको अकबर सेकंड ने दिया था, अकबर सेकंड सेकंड ने दिया था। राजा राम मोहन राय जी को बोलते हैं modern man of India, father of Indian renaissance, father of Indian renaissance बोला जाता है। और मॉडर्न मैन ऑफ इंडिया इनको जवाहरलाल नेहरू जी ने बोला था। और कौन सी पुस्तक में, इनकी जो बुक थी डिस्कवरी ऑफ इंडिया में बोला था। बाल गंगाधर तिलक, लोकमान्य तिलक जिनको आप कहते हैं, दो बार मांडले जेल गए हैं ये, दो बार मांडले जेल गए हैं बर्मा में 1897-98 में, और उसके बाद जो है नाइनटीन ज़ीरो एट में, ठीक है, और ये दोनों बार मांडले जेल गए हैं। बाल गंगाधर तिलक को बोला जाता है father of Indian unrest. Father of Indian unrest किसने बोला था? वैलेंटाइन शिरोल ने बोला था। और Swaraj is my birth right and I shall have it, Bal Gangadhar Tilak ji ने बोला था। मोतीलाल नेहरू जो हैं ये सी आर दास के साथ मिलके इन्होंने स्टार्ट करी थी, दैट इज आपकी स्वराज पार्टी। स्वराज पार्टी 1 जनवरी 1923 को बनी थी। और मोतीलाल नेहरू से आपको नेहरू रिपोर्ट पता होना चाहिए, 1928 की एक रिपोर्ट आई थी जो आपकी कॉन्स्टिट्यूशनल रिपोर्ट थी, बट वो फेल हुई थी, वो मोतीलाल नेहरू जी ने बनाई थी। So these are very important points. समझ आया आप लोगों को? हाँ, फैक्ट तो जितने मर्जी याद कर लो, एक एक बंदे के ऊपर हम नॉट बंदा कहूँगा मैं, पर्सनैलिटीज़ के ऊपर जो है हम पूरा एक एक दिन लेक्चर ले सकते हैं, इतनी इतनी चीज़ें इन्होंने कर रखी हैं, ठीक है। बट मैंने कुछ मेन मेन आपको पॉइंट्स में बता देता हूं ताकि आपकी चीज़ें रिवाइज हो जाएं। समझ आया जी? तो आंसर इसमें क्या बन गया जी आपका? फोर्थ ऑप्शन बन गया, Mahatma Gandhi is the correct answer, Mahatma Gandhi. अगला बताइए, इनमें से ऐसा कौन सा एंजाइम है जो वर्क करता है मीट टेंडराइजर, मीट को टेंडर करने में आपको हेल्प करता है जी, मीट को टेंडर करने में हेल्प करता है और उसके अंदर जो भी मीट के साथ कनेक्टिव टिश्यू होता है उसको डिस्ट्रॉय करने के लिए, संयोजी ऊतक जो होता है उसको ख़त्म करने के लिए जो है ये यूज़ किया जाता है। बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं, बहुत सारे प्रोटीनेज, प्रोटीनेज मतलब प्रोटीन को डाइजेस्ट करने वाले एंजाइम है। लाइक फॉर एग्जांपल आपका सिस्टीन एंडोपेप्टेज, सिस्टीन एंडोपेप्टिडेज, ठीक है, ये आपका एंजाइम होता है मेनली कि जो आपका मीट को टेंडर करने में आपको हेल्प करता है। लेकिन क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि ये सिस्टीन एंडोपेप्टिडेज जो होता है ये कहाँ से हमें मिलता है? पपाया से मिलता है, ठीक है, पालक से, पपालक से हमें मिलता है जिसे हम क्या कहते हैं, पेपिन, ठीक है। और, और कहाँ से मिलता है? पाइनएप्पल से, और इसे इट्स ब्रोमेलिन, ठीक है, ब्रोमेलिन। और एक मिलता है फिग जिसे हम कहते हैं फाइकिन। इन तीनों से हमें मिलता है भाई एंजाइम ये वाला, ठीक है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन है, यहाँ पे पेपेन जो है ये पपाया से हमें मिलता है, तो इसीलिए हम तीनों को कंसीडर करेंगे। ये याद कर लेना, पेपेन, ब्रोमेलिन और फाइकिन। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा आपका ए ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। ये आपको याद करना है क्वेश्चन, ठीक है। ये वैसे जनरली आपको पता नहीं होगा, लेकिन क्वेश्चन पेपर में आया हुआ है तो आंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा। लाइपेज की बात करें, ये फैट को डाइजेस्ट करने में आपको हेल्प करता है। अमाइलेज की बात करते हैं तो ये हमें कार्बोहाइड्रेट को डाइजेस्ट करवाने में हेल्प करता है। ग्लूकोज की बात करते हैं तो इंस्टेंट सोर्स ऑफ एनर्जी आपका ग्लूकोज होता है, और आपका रिजर्व फॉर्म ऑफ एनर्जी कौन सा होता है, glycogen. Glycogen reserve form of energy होता है। ग्लाइकोजन स्टोर कहाँ पे होता है आपका, जो है दैट इज मसल्स, मसल्स के अंदर और आपका लीवर के अंदर जो है स्टोर हो जाता है। और अगर आपसे पूछा energy currency of the cell, energy currency of the cell जिसे हम कहते हैं, energy currency of the cell किसे कहते हैं, एटीपी मॉलिक्यूल को, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट को, जो कहाँ पे बनता है, माइटोकॉन्ड्रिया में बनता है। माइटोकॉन्ड्रिया को डेट्स वाई हम कहते हैं power house of the cell. Mitochondria के अंदर डीएनए भी होता है। माइटोकॉन्ड्रिया को हम और क्या कहते हैं, that is respiratory site of the cell. एक सेल जो है सांस कहाँ से लेता है, माइटोकॉन्ड्रिया से। माइटोकॉन्ड्रिया में डीएनए है। माइटोकॉन्ड्रिया के अलावा कौन सी ऑर्गेनेल्स के अंदर डीएनए होता है, एक तो होता है न्यूक्लियस के अंदर जिसको आप control room of the cell कहते हैं, एक होता है क्लोरोप्लास्ट जो इसे आप किचन ऑफ द सेल भी कहते हैं, क्लियर, प्लांट सेल। तो इनमें भी आपका क्या होता है, डीएनए होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। समझ आया? अगला बताइए, जी। ये क्वेश्चन आपको याद करना पड़ेगा, थोड़ा सा याद ही करना पड़ेगा ये question. Terracotta army of China, terracotta army of China describe करती है life size figure found near the tomb of emperor. मैं आपको पिक्चर दिखाता हूं, जो टेराकोटा से बने होती थी आर्मी, इनके जो फिगर्स बनाई गई हैं, मूर्तियां बनाई गई हैं, ये किसके टॉम के पास देखने को आपको मिलती हैं। पहले आपको पिक्चर दिखाता हूं, ये देखिए जी, पूरी की पूरी जो है इनकी, मतलब पूरी की पूरी आपकी आर्मी की ऐसे पिक्चर्स बनाई हुई हैं, मतलब बुत बनाए हुए हैं, स्टैचूज बनाए हुए हैं इस तरीके से, क्लियर। और ये किस किस किंग की टाइम पे देखने को आपको मिला, बस याद करना है, ये वर्ल्ड हिस्ट्री के क्वेश्चन है, ऐसे आ जाते हैं आपको, ठीक है। किन she Huang, Qin Shi Huang के टाइम पे देखने को आपको मिला था। तो बस इसका क्वेश्चन हम टिक करेंगे और इसको याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है बहुत ज़्यादा डिटेल में। समझ आया आप लोगों को? तो आंसर इसमें क्या बनेगा, सी ऑप्शन, किन she Huang के टाइम पे देखने को हमें मिला था। समझ आया, क्लियर हो गया जी। Answer is C option, Qin Shi Huang. अगला बताइए, ठीक है जी। हाँ, Current Affairs कल आएगा, कल मॉर्निंग में आएगा नौ बजे, कल मॉर्निंग में नौ बजे दो तीन तीन घंटे की क्लास होगी हमारी, ठीक है, जिसमें हमारा फर्स्ट पार्ट कंप्लीट होगा बेस्ट 500 का, देख लेना। A mascot was first introduced in the Asian Game in the year. देखिए एशियन गेम्स होती हैं, एशियन गेम्स के अंदर जो है पहली बार जो है आपका मैस्केट कब आया था? देखिए एशियन गेम्स चार साल बाद होती हैं, पहली बार 1951 में हुई थी आपकी न्यू दिल्ली के अंदर, दिल्ली के अंदर हुई थी। और 1982 के अंदर जो है पहली बार इन्होंने मैस्केट जारी किया था और उस मैस्केट का जो नाम था that was Appu, Appu was a mascot. Clear? Answer इसमें क्या बनेगा आपका, डी ऑप्शन, बी ऑप्शन बनेगा। और 1982 की जो आपकी ये वाली हुई थी ये एशियन गेम्स, ये भी आपकी न्यू दिल्ली के अंदर देखने को आपको मिली थी, न्यू दिल्ली के अंदर। समझ आया आप लोगों को जी? क्लियर हो गया आप लोगों को, समझ आ गया आप लोगों को? ठीक है, हाँ। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए कि अब वाली जो होने वाली हैं वो कब होंगी, 2022 में होंगी। अब 2022 में कहाँ पे होने वाली हैं? चाइना के अंदर। कहाँ पे? हैंगजो, हैंगजो चाइना के अंदर। और इससे पहले 2018 में हुई हैं, कहाँ पे? इंडोनेशिया में, जकार्ता और पेलेमबैंक के अंदर। क्लियर हो गया? जकार्ता और पेलेमबैंक के अंदर हुई हैं। तो हैंगजो इन द 2022 जो अभी होने वाली हैं। क्लियर? नेक्स्ट ईयर जो मतलब होगी। चलो अगला बताइए।
Gho for man and Kera और कीरा फॉर वुमेन, ये ट्रेडिशनल अटायर हैं, ये कपड़े हैं, पहनते हैं ये, ठीक है, ये पहने जाते हैं। ये कहाँ पे पहने जाते हैं, जल्दी से जल्दी बताइए। ये कपड़े हैं, मतलब एक जो गो फॉर मैन एंड केरा और कीरा फॉर वुमेन, ये पहने जाते हैं। ये कहाँ के हैं मैं दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। ये पिक्चर है जी भूटानीज पीपल की है। तो ये जो है, जो शर्ट वाला है, शर्ट वाला पार्ट है, दिस इज कॉल्ड गो, जो आपका नीस तक होता है, ये नीस तक होता है ऐसे, ठीक है, शर्ट जिसे हम कहते हैं, कुर्ता टाइप, क्लियर। और जो फीमेल ने जो पहना हुआ है, ये जो मतलब कमर तक पहना हुआ है, ये वाला पार्ट नीचे वाला, ठीक है, so this is called Kera. And जो इन्होंने पहना हुआ शर्ट वाला पार्ट पहना हुआ है, दिस इज कॉल्ड गो, ठीक है, and this is a Bhutan, Bhutan Bhutanese people जो है ये अटायर पहनते हैं और ये कल्चरल को शो करता है इनके, भूटान, इसका आंसर बनेगा सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। समझ आया जी? Bhutan is the correct answer, yes, C option बनेगा राइट आंसर, भूटान। अगला बताओ, हमारे देश में एक्टिव वॉल्केनो जो है वो कौन सा है? हमारे देश में एक्टिव वॉल्केनो जो है वो कौन सा है देखने को मिलता है? हमारे देश में दो वॉल्केनो देखने को मिलते हैं और वॉल्केनो और अर्थक्वेक में डिफरेंस बताया था। अर्थक्वेक क्या होता है? शेकिंग ऑफ द अर्थ, और वॉल्केनोज क्या होता है? जब भी इरप्ट होता है वो मैग्मा निकालता है एक ऐसे रास्ता बना के, और वेंट होता है, ओपनिंग होती है सिंगल, तो इसमें आपका मैग्मा निकाला जाता है, तो this is called volcano. Active volcano का मतलब ये होता है कि ये हमेशा इरप्ट होते रहते हैं, इरप्ट होते रहते हैं। और हमारे इंडिया में जो है बैरन आइलैंड जो है अंडमान निकोबार आइलैंड के अंदर, it's called barren, it's not बंजर द्वीप, इट्स बैरन, ठीक है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? थर्ड ऑप्शन बनेगा right answer, Barren Island is the correct answer, this is the active volcano in India. समझ आया? और उसके बाद जो है एक आपका और है नारकोंदाम। नारकोंदाम जो है ये आपका डॉर्मेंट है। डॉर्मेंट का मतलब क्या है? सोया हुआ है, एक्टिव नहीं है ये, और एक्टिव हो सकता है और डॉर्मेंट है, सोया हुआ है, ठीक है। और आंसर इसमें क्या बनेगा? थर्ड ऑप्शन बनेगा। और मैंने आपको बताया था वर्ल्ड के सबसे ज़्यादा वॉल्केनोज कहाँ पे आते हैं, अर्थक्वेक कहाँ पे आते हैं, that is in the ring of fire. Ring of fire जो है ये कहाँ पे देखने को मिलती है हमें? पैसिफिक ओशन में, प्रशांत महासागर में देखने को मिलती है। तो वहां पे सबसे ज्यादा वॉल्केनोस देखने को मिलते हैं। मैंने आपको बताया बैरन आइलैंड कहाँ पे है? अंडमान निकोबार आइलैंड के अंदर। अंडमान निकोबार आइलैंड को जो सेपरेट करता है वो कौन सा है आपका डिग्री चैनल है आपका कौन सा डिग्री चैनल है जो सेपरेट करता है? टेन डिग्री चैनल है। क्लियर। अंडमान निकोबार आइलैंड की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है जो नॉर्थ अंडमान में देखने को मिलती है? नॉर्थ अंडमान में देखने को आपको मिलती है। तो कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ नॉर्थ अंडमान में कौन सी सबसे ऊंची चोटी है आपकी अंडमान निकोबार आइलैंड की, जल्दी से जल्दी बताओ। I am waiting for your answer. ठीक है, मैं आगे और बताता हूं आपको। अंडमान निकोबार आइलैंड की कैपिटल है जो है पोर्ट ब्लेयर है। पोर्ट ब्लेयर जो है आपकी पोर्ट सिटी तो है ही है। यहाँ पे काले पानी की सजा भी मिलती होती थी जो पुराने टाइम पे, और यहाँ पे आपकी सेलुलर जेल है जिसे आप काले पानी की सजा कह देते थे। क्लियर, बिल्कुल। ये आकांक्षा ने सही आंसर दिया है। नॉर्थ अंडमान के अंदर जो है आपकी सैडल पीक देखने को मिलती है।
नॉर्थ अंडमान के अंदर सैडल पीक जो सबसे ऊंची चोटी है आपके नॉर्थ अंडे नॉर्थ अंडमान निकोबार आइलैंड की। और मैंने आपको तीन चार जातियां बताई थी, यहाँ पे ट्राइब्स हैं, कौन कौन सी हैं, जरावाज हैं, ठीक है, ओंग हैं, और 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 कौन सी हैं, अंडमानीज है, निकोबारीज है, शोम्पेन्स हैं, यहाँ पे सेंटिनलीज है, सेंटिनलीज, ठीक है। So these are the tribes, these are the tribal people in the Andaman Nicobar island, ये भी हमने बात करी थी। क्लियर हो गया? तो आंसर इसमें क्या बनेगा, सी ऑप्शन बनेगा correct answer, C option, Barren Island. So this is a Barren Island volcano. अगला बताइए, अगला क्वेश्चन है, Leshan giant Buddha is a UNESCO world heritage site located in. पहली बात तो यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट का स्टेटस हमें यूनेस्को देता है, पहली ये हो गया। और ये तीन कैटेगरीज में मिलता होता है, एक होता है कल्चरल, और एक होता है मिक्स्ड, और एक होता है आपका नेचुरल। कल्चरल मतलब कल्चरल एक्टिविटी के कारण, नेचुरल मतलब नेचर में है आपका, और मिक्स का मतलब कल्चरल प्लस आपका नेचुरल, ठीक है। और यूनेस्को देता है, यूनेस्को के हेडक्वार्टर मैंने आपको बताए थे पेरिस के अंदर है, और पेरिस के अंदर और हेडक्वार्टर किसके हैं, OECD के भी हेडक्वार्टर हैं। नाउ इज द क्वेश्चन कि ये जो है आपका ये जायंट बुद्धा जो है ये कहाँ पे है। ये देखिए जी, आपको मैं बता दूं ये टैंग डायनेस्टी के टाइम पे बना हुआ है, ठीक है। अब आपको पता लग गया होगा टैंग वर्ड से ही। और मैं आपको बता दूं ये जायंट बुद्धा जो है ये डिपिक्ट करता है मैत्रेय, मैत्रेय को डिपिक्ट करता है। और मैत्रेय मैंने आपको पहले बहुत टाइम पहले भी बताया था, जो फ्यूचर बुद्धा होंगे हमारे, फ्यूचर बुद्ध भगवान, उसको आप मैत्रेय कहा जाता है। क्या कहा जाता है, मैत्रेय। और टैंग डायनेस्टी से तो इसका मतलब सीधा सीधा आंसर निकल गया कि ये चाइना के अंदर देखने को आपको मिलता है, चाइना के अंदर। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। क्लियर हो गया आप लोगों को जी। चाइना के अंदर है, जी हाँ जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, सी ऑप्शन बनेगा इसका करेक्ट आंसर। समझ आया जी आपको, क्लियर हो गया? करें आगे। ये देखिए, ये है जी आपका this is the giant Buddha, ठीक है, और ये है लेशान के अंदर। समझ आया आप लोगों को जी। और आपने एक चीज देखिए, ये जो है नदी बह रही है, ये नदी बह रही है नीचे, ठीक है, ये नदी है, यहाँ पे दो रिवर्स मिलती हैं आपकी, मिन रिवर, मिन रिवर और आपकी दादू रिवर। मिन रिवर और दादू रिवर मिलती हैं, और उसके उस मतलब जो ये स्टैचू है, स्टैचू के आगे ये रिवर जा रही है, इनका कॉन्फ्लुएंस पॉइंट बनता है यहाँ पे मिन रिवर और दादू रिवर का। समझ आया कहाँ पे, लिशान के अंदर। समझ आया आप लोगों को जी। और बुद्ध भगवान को हम कहते क्या हैं, light of Asia. Future Buddha आपको बता ही दिया, मैत्रेय कहा जाता है। तो बुद्ध भगवान के ऊपर तो बहुत सारी चीज़ें जितनी मर्जी बढ़ती हैं। चलो, बुद्ध भगवान ने पहला जो उपदेश दिया था सारनाथ में दिया था, पाली लैंग्वेज के अंदर अपने पांच अनुयायियों को दिया था। और उसके बाद जो है तीन पुस्तकें हैं पाली लैंग्वेज में ही लिखी गई हैं, and that is Vinaya Vinaya Pitaka, Sutta Pitaka and Abhidhamma Pitaka, तीनों पाली लैंग्वेज में। पहली बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी आपकी, उसमें विनय पिटक और सुत्त पिटक लिखी गई थी। विनय पिटक लिखी थी उपाली ने, सुत्त पिटक लिखी थी आनंद ने। और थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल में जो थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल में अभिधाम पिटक लिखी गई थी जो मोगालीपुत्तिस ने लिखी थी, जिनका दूसरा नाम क्या है, उपागुप्ता है। क्लियर, ये ऑलरेडी हम चीजें डिस्कस कर चुके हैं। समझ आया आप लोगों को? चलिए जी आगे बढ़ते हैं। अगला बताइए, according to the first law of thermodynamics, thermodynamics के फर्स्ट लॉ के अकॉर्डिंग क्या चीज होती है, इसमें से सही है। फर्स्ट लॉ के अकॉर्डिंग जो है इनमें से कौन सी चीज़ जो है आपकी सही है। देखिए जी एनर्जी क्या है, हमेशा आपकी कोई भी सिस्टम है उसकी एनर्जी जो है कांस्टेंट रहती है, हमेशा कांस्टेंट एनर्जी रहेगी। तो ये बनेगा इसका राइट आंसर जो आपका फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स हमें बताता है। समझ आया? जी हाँ। Law of conservation of energy कहते हैं। तो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी मतलब क्या हो गया आपका, the total system, the total energy of the system remains constant. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा right answer, B option. Clear. यहाँ पे देखिए जी, यहाँ पे क्या है, स्टेट वन है, स्टेट टू है, इक्विलिब्रियम में है। तो अगर हम बात करते हैं आपकी एनर्जी की, इंटरनल एनर्जी की, वो कैसे होगी, जितना आपकी हीट ट्रांसफर हुई है वो माइनस कर दो वर्क के, माइनस कर दो वर्क से, तो वो क्या निकल आएगी, आपकी इंटरनल एनर्जी निकल आएगी। तो दैट मीन्स इंटरनल एनर्जी हमेशा क्या रहेगी, हमेशा कांस्टेंट रहेगी, आपकी इक्वल रहेगी, बराबर रहेगी। समझ आया आप लोगों को? तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, total energy of system remains constant. This is the first law of thermodynamics. अगला बताइए, transfer of heat from one place to another may takes place by. अगर आपकी हीट ट्रांसफर हो रही है एक जगह से दूसरी जगह के ऊपर तो किस तरीके से होती है। देखिए हीट ट्रांसफर करने का तरीके बहुत सारे हैं, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन ध्यान से समझिए कि क्या बोलता है, heat transfer from one place to another place, ठीक है, मे टेक प्लेस बाय, तो दैट इज कॉल्ड कंडक्शन। ये बनेगा आपका राइट आंसर बनेगा, क्योंकि ये क्या होता है, अगर हम बात करते हैं ऐसे, ठीक है, अगर हम बात करते हैं ऐसे, कोई ऑब्जेक्ट है, ये गर्म है, हॉट है, ये कोल्ड है, तो क्या होगा जब इसको जो, जोड़ दिया तो हीट ट्रांसफर आपकी ऐसी होगी, तो इधर वाला पार्ट जो है आपका गर्म हो जाएगा, and this is due to the conduction, चालन के कारण देखने को मिलेगा। और ये होती है सॉलिड्स में, समझ आया। और कन्वेक्शन होती है हमेशा लिक्विड और गैसेस के अंदर, लिक्विड और गैसेस के अंदर कन्वेक्शन। और जो हमारा अर्थ एटमॉस्फेयर होता है, अर्थ का एटमॉस्फेयर है वो वार्म किस तरीके से होता है, आपका कन्वेक्शन मेथड से होता है। और सन से जो रेडिएशन आती है that is called radiation, that is radiation, clear, विकिरण जिसे हम कहते हैं। और आपको बताया था स्पीड ऑफ लाइट कितनी होती है, three into ten is to power eight metre per second, this is the speed of light, clear. और यहाँ पे आपको जो है three into ten is to power five kilometre per second भी डाल दिया जा सकता है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो आंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर, ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। समझ आया आप लोगों को?
समझ आया जी? क्लियर? चलिए, ये है कन्वेक्शन, ये है कंडक्शन, ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। ये है रेडिएशन, वही चीज है, कन्वेक्शन लिक्विड गैसेस के अंदर, कंडक्शन सॉलिड्स के अंदर, और रेडिएशन के अंदर जो है रेडिएशन निकलती है वेव्स की फॉर्म में। इंद्रधनुष एक्सरसाइज जो हुई है आपकी, इंद्रधनुष एक्सरसाइज, ठीक है, ये एक आपकी ज्वाइंट एयरफोर्स एक्सरसाइज है, एयरफोर्स स्टेशन हिंडोन के अंदर। ये इंडिया और किस चीज की एक्सरसाइज देखने को आपको मिलती है, जल्दी से जल्दी बताइए जी। शाबाश। तो ये जो है इंद्रधनुष एक्सरसाइज 2020 की इंडिया और किसके बीच में देखने को मिली, royal air royal air force यानी कि यूके के अंदर देखने को आपको मिलती है। आंसर इसमें B, that is India and UK के अंदर देखने को आपको मिली हिंडोन एयरफोर्स स्टेशन के अंदर, जो हमारा इंडिया के अंदर आता है वेस्टर्न एयर कमांड के अंदर, वेस्टर्न एयर कमांड के अंदर। और हिंडोन स्टेशन जो है आपका पड़ता है यूपी गाजियाबाद के साथ, यूपी गाजियाबाद में ये पड़ता है, वेस्टर्न एयर कमांड देखने को आपको मिलता है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा correct answer, that is UK is the correct answer. Clear, UK is the correct answer, answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा। So this was the exercise, air exercise. और यहाँ पे कुछ आप याद कर लीजिए, ये पेपर में पूछी जा सकती हैं। स्क्रीनशॉट लेना स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बाकी आपकी मर्जी है। युद्ध अभ्यास इंडिया और यूएस के बीच में आर्मी एक्सरसाइज है। कुवेरिन इंडिया मालदीव्स आर्मी एक्सरसाइज है। AusIndex India and Australia naval exercise है। Mitra Shakti India and Sri Lanka army, Malabar India US Japan naval exercise है। और सुंदरबन मैत्री जो है आपकी इंडिया बांग्लादेश के अंदर। तो ये सारी एक्सरसाइज हैं यार, पूछी जा सकती हैं आपसे पेपर में, तो ये सारी की सारी आपको पता होनी चाहिए। समझ आया? क्लियर हो गया आप लोगों को? इसका स्क्रीनशॉट लेना ले लेना, बाकी पीडीएफ में डाल दूंगा मैं। अगला बताइए, इनमें से स्टेटमेंट कौन सी करेक्ट है regarding the locust pest attack in India. आपको पता होगा कि जो है लोकस्ट टिड्डी, जिसे हम टिड्डी कहते हैं, कीट कहते हैं, आपको देखने को मिला था कि जब पूरी फसलें खराब होने लगी थी, टिड्डी का अटैक बहुत देखने को मिला था हमारे इंडिया में। इनके लिए स्टेटमेंट कौन सी करेक्ट है ये बताना है। There are 10 most important locust species on the earth that may cause, cause damage. बिल्कुल सही है। 10 ऐसी स्पीशीज हैं जो मैं आपको दिखाऊंगा आगे कि जो हमारे डेंजरस हैं और डैमेज करती हैं, बिल्कुल सही है। और इंडिया के अंदर सिर्फ 4 देखने को मिलती हैं, desert locust, Bombay locust, migratory locust और आपका ट्री लोकस्ट। ये भी आपका पॉइंट बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर क्या बनेगा, बोथ 1 एंड 2। तो सी ऑप्शन बनेगा आपका करेक्ट आंसर बनेगा, both 1 and 2, B A and B is the correct answer. ये दोनों स्पीशीज आपको देखने को मिलती हैं लोकस्ट पेस्ट अटैक के अंदर। This is very very important question. Clear, दोनों स्टेटमेंट आपकी सही है। अब मैं आपको दिखाता हूं कि कौन कौन सी स्पीशीज हैं। तो ये आपकी 10 स्पीशीज हैं जो आपका डैमेज करती हैं। इसका स्क्रीनशॉट लेना, अगेन स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप लोग, ठीक है। तो ये आपकी 10 स्पीशीज हैं जो आपको सबसे डेंजरस, डेंजरस है ये वाली, ठीक है। और दूसरा पार्ट है हमारे इंडिया में ये वाली, only four species, desert, migratory, Bombay and tree, ये हमारे इंडिया में देखने को मिलती हैं। अगेन इनके साइंटिफिक नेम पूछे जा सकते हैं, तो वो भी आप याद कर सकते हो। समझ आया? ये भी मैं पीडीएफ में डाल दूंगा। चलिए जी अगला बताइए, क्वेश्चन है इंडियन सब कॉन्टिन इंडियन सब कॉन्टिनेंट के ऊपर जो कॉन्टिन्यूसली हमारे इंडिया में हमारी मेंटेन कर रहा है और हमारी सैटेलाइट प्रोग्राम है और देख रहा है कॉन्टिन्यूसली, तो वो कौन सा आपका इसमें से सैटेलाइट है। ये मार्च पाँच को लॉन्च करी गई थी, पाँच मार्च को लॉन्च करी गई थी, मार्च मंथ के अंदर लॉन्च करी गई थी और टू थाउजेंड ट्वेंटी वन के अंदर, ट्वेंटी के अंदर, ठीक है। सतीश धवन स्पेस सेंटर में, सतीश धवन स्पेस सेंटर से और श्रीहरिकोटा से लॉन्च करी गई थी इसरो द्वारा, और इस सैटेलाइट का नाम था G sat one. G sat one, G sat मतलब G I, this is called geo imaging satellite. Geo imaging satellite इसको कहते हैं, अर्थ की इमेज को सैटेलाइट, जियो इमेजिंग सैटेलाइट इसको कहा जाता है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, वन ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। और इंडिया अभी हाल फिलहाल में जी सैट टू भी लॉन्च करने की बात सोच रहा है। अब बात करते हैं इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की, इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? बेंगलुरु के अंदर, इसरो के हेडक्वार्टर बेंगलुरु। पंद्रह अगस्त नाइनटीन सिक्सटी नाइन को जो है ये आपका इसरो बना था, पंद्रह अगस्त नाइनटीन सिक्सटी नाइन को। इसरो के चेयरपर्सन कौन है? K Sivan is the chairperson of ISRO, ठीक है। और इसरो की और बात करते हैं, के सिवान तो बनेंगे बनेंगे, और इसरो के और के सिवान और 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 क्या बता सकते हैं, इसरो की आपकी कमर्शियल नाम है अंतरिक्ष, जिसके हेडक्वार्टर अगेन बेंगलुरु के अंदर देखने को आपको मिलते हैं। और उसके बाद जो है आपका ये वाला पार्ट हो गया। और विक्रम साराभाई, विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर जो आपका तिरुवनंतपुरम केरला के अंदर देखने को मिलता है। सतीश धवन स्पेस सेंटर आपको पता है, that is in the Andhra Pradesh, clear, Sriharikota Andhra Pradesh. तो these are the very important point, clear. तो आंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा correct answer. So this is the जो है G S L V M K two G sat one, ये इंडियन अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है जो जियो स्टेशनरी ऑर्बिट है। जियो स्टेशनरी का मतलब अर्थ को हम स्टेशन मान के चलते हैं। अगर आपसे पूछा कि कितनी हाइट के ऊपर छोड़ते हैं हम सैटेलाइट, पैंतीस हज़ार सात सौ छियासी किलोमीटर एग्जैक्ट है। अगर ये एग्जैक्ट पेपर में ना आए तो छत्तीस हज़ार किलोमीटर इसका आंसर बन जाएगा, क्लियर। और इसका जो रोटेशन टाइम है चौबीस घंटे होता है। जैसे अर्थ घूमती है वेस्ट टू ईस्ट वैसे ही घूमती है ये भी, क्लियर। ये आपको ध्यान रखना है। So this is very very important, clear. और ये पूरे के पूरे जो है हमें रियल टाइम जो है इमेज प्रोवाइड करेगा, रियल टाइम इमेज। चलिए जी अगला बताओ, ड्यूअल गवर्नमेंट जो है ये किसके साथ एसोसिएट करती है? Dual government, dual government start किसने करी थी? ये रॉबर्ट क्लाइव ने स्टार्ट करी थी, याद होगा आपको, ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद 1765 के अंदर। और इसने बोला था दीवानी राइट और आपका निजामत राइट। क्लियर? दीवानी राइट जो था अंग्रेजों के पास था, जिसमें दीवानी राइट जो है आपका अंग्रेजों के पास था, समझ आया, जो कंपनी रूल करती थी, और निजामत जो है इंडियंस के पास दे दिया जाता था। ड्यूल एडमिनिस्ट्रेशन इस तरीके से हो गई थी, और जिसमें सारा पैसा, एडमिनिस्ट्रेशन, पॉलिटिकल चीज़ें सब कुछ जो है आपका संभालेंगे, ये लोग संभालेंगे। निजामत एंड ड्यूल गवर्नमेंट बना दी गई थी, क्योंकि पहले दस्तक राइट होते थे ना, ड्यूटी फ्री ट्रेड दिए थे, आपको पता होगा रॉबर्ट क्लाइव ने लड़ाई लड़ी थी, प्लासी का युद्ध लड़ा था सेवनटीन फिफ्टी सेवन में, फिर उसके बाद बक्सर की लड़ाई हुई 1764 में, उसके बाद संधि साइन हुई ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद, उसके बाद ये सरकारें बनी थी ऐसे ड्यूल गवर्नमेंट। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? वन। लेकिन अगर आपसे पूछा कि इस ड्यूल गवर्नमेंट को खत्म किसने किया था, तो वॉरेन हास्टिंग ने खत्म किया था, रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के अकॉर्डिंग। क्लियर? ये आपको ध्यान रखना है। और वॉरेन हास्टिंग जो है पहले गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बने थे। कॉर्नवालिस की बात करते हैं, फादर ऑफ जो है सिविल सर्विसेज इन इंडिया कहते हैं। जमींदारी प्रथा, जमींदारी प्रथा जिसे आप परमानेंट सेटलमेंट ऑफ बंगाल कहते हैं, इंडिया के अंदर कॉर्नवालिस ने चलाया था सेवनटीन नाइनटी थ्री के अंदर। Clear? On the recommendation of John Shore. William Bentinck आपको पता है, इनको फादर, इन्होंने इंग्लिश इंग्लिश एजुकेशन इंट्रोड्यूस करी थी, किसकी रिकमेंडेशन से? मैकॉले की रिकमेंडेशन से। Father of English education in India Macaulay को कहा जाता है। 1833 के अंदर लॉन्च करी गई थी। This is again important. William Bentinck जो है सती प्रथा को खत्म करवाने में बहुत बड़ा हाथ था इनका, 1829 के अंदर खत्म करी थी। और इसका सपोर्ट किसने किया था? राजा राम मोहन राय जी ने किया था। तो इसका आंसर क्या बनेगा? Robert Clive is the correct answer, Robert Clive. Clear? Robert Clive. Biodiversity जो है सबसे ज़्यादा कहाँ पे होगी? जैविक विविधता जो है ये कहाँ पे होगी? बायोडाइवर्सिटी वहाँ पे ज़्यादा होगी जहाँ पे आपकी रेनफॉल ज़्यादा होगी, जहाँ पे आपकी रेनफॉल ज़्यादा होगी। समझ आया? रेनफॉल ज़्यादा होगी, टेम्परेचर कंडीशन वहाँ पे होंगी, और ऐसे जगह जहाँ पे आपकी सबसे ज़्यादा बारिश होती है और ऑब्वियसली बात है सनलाइट भी वहाँ पे आती है, तो they are the equatorial आपका फॉरेस्ट। सदाबहार भूमध्य रेखा वन उसको कहते हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया था इक्वेटर जो होता है आपका जीरो डिग्री वाला पार्ट होता है इक्वेटर, यहाँ पे सनलाइट जो है पड़ती रहती है और सबसे ज़्यादा बारिश होती है, सबसे ज़्यादा इवेपोरेशन होती है, और ये वाला रीज़न होता है इक्वेटर। और यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो है हाईएस्ट रेनफॉल, बायोडाइवर्सिटी ज़्यादा, और इसको इक्वेटर को हम और क्या कहते हैं, ग्रेट सर्कल के नाम से भी जानते हैं, जीरो डिग्री के नाम से भी हम जानते हैं। समझ आया जी? डी ऑप्शन बनेगा, एवरग्रीन इक्वेटोरियल फॉरेस्ट इसको कहा जाता है। नेक्स्ट बताइए, <clears throat> इंडो गंजेटिक प्लेन जो हैं वो किस टाइप के प्लेन्स देखने को आपको मिलते हैं? जी इंडो गंजेटिक प्लेन जो है वो आपके ड्रेनेज सिस्टम के अंदर पार्ट बनता है। वो ड्रेनेज सिस्टम का किस तरीके का पार्ट आपको देखने को मिलता है इंडो गंजेटिक प्लेन के अंदर, तो यहाँ पे दिखाते हैं। तो भाई इस तरीके से होता है, देखिए जैसे ब्रांचिंग है, ब्रांच होती रहती है और ब्रांच ये आपको एक तरह से फॉर्म कर रही है, आपका ट्री का फॉर्म कर रही है, ट्री लग रहा है आपको, ठीक है, जिसमें आपकी ट्रिब्यूटरीज होती हैं, स्ट्रीम्स होती हैं और आपकी स्ट्रीम्स होती हैं अलग अलग जो हैं जुड़ती रहती हैं, एक ट्री का फॉर्म बना लेती हैं और इसको हम क्या कहते हैं, आपका डेंड्रिटिक और ट्री लाइक ड्रेनेज सिस्टम कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा आपका, बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, डेंड्रिटिक आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। Dendritic drainage system is the correct answer. Answer इसमें क्या बनेगा, B option, Indo Gangetic plain के अंदर। This is very very important, clear हो गया आप लोगों को। इंडो गंजेटिक प्लेन के अंदर डेंड्रिटिक सिस्टम में देखने को आपको मिलता है। समझ आया जी? आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर, बी ऑप्शन। तो गाइज ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। बाकी आपको बता दूं, आप मुझे टेलीग्राम चैनल के ऊपर जुड़ सकते हैं Dr Vipan Goyal के नाम से। यहाँ पे एक लाख छत्तीस हज़ार प्लस बच्चे मेरे साथ जुड़े हुए हैं, आप भी जुड़ सकते हैं और इंस्टाग्राम के ऊपर मुझे फॉलो कर सकते हैं Dr Vipan Goyal के नाम से। और प्लस मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, जैसे अभी हमने पढ़ा ऐसे ही हम टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स के अंदर हम चैप्टर वाइज एमसीक्यू डिस्कस करते हैं डिटेल में। चैप्टर वाइज एमसीक्यू तो है ही है यहाँ पे, और अलग से यहाँ पे फोल्डर भी बनाए गए हैं आपके स्टेट पीसीएस, यूपीएससी का, एसएससी, एसएससी रेलवे का और डिफेंस एग्जाम का भी अलग फोल्डर यहाँ पे बनाया हुआ है। तो आप इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं। और इसके अंदर अभी बहुत बड़ा जो है इसके अंदर जो है डिस्काउंट है। विपन फिफ्टीन यूज़ करेंगे, पहले आप विपन टेन यूज़ करते थे, इस बार इकतीस तारीख तक आप विपन फिफ्टीन V I P A N fifteen one five use करेंगे तो आपको डिस्काउंट मिलेगा। जीएस कोर्स के अंदर आपका कोड है ये वाला वी आई पी फाइव हंड्रेड, क्लियर। और आपको ये कोर्सेज कहां से देखने को मिलेंगे, StudyIQ ऐप के ऊपर <clears throat> या फिर वेबसाइट के ऊपर study I Q dot com. जैसे ही आप इसको ओपन करते हैं आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा यहाँ पे होम पेज, यहाँ पे दिखेगा आपको बेस्ट सेलिंग कोर्सेज, यहाँ पे व्यू ऑल का बटन, इस व्यू ऑल के बटन को दबाना। जैसे ही आप दबाएंगे टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स आपको दिखेगा तीसरे नंबर के ऊपर और जीएस कोर्स आपको दिखेगा चौथे नंबर के ऊपर। समझ आया? जो भी कोर्स आपको अच्छा लगता है आप परचेज कर सकते हैं और प्रिपरेशन को आप आगे बढ़ा सकते हैं। समझ आया? और अगर आपका थोड़ा बहुत भी जीएस आपको पता है, थोड़ी बहुत भी आइडिया है जीएस का, तो आप टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स को परचेज कीजिए। और अगर आपका एग्जाम तीन चार महीनों में है, ठीक है, और चार पाँच महीनों में एग्जाम है और अच्छे से प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो अगेन टेन थाउजेंड की तरफ जाएंगे। और अगर आपको बिल्कुल भी जीएस नहीं पता, एबीसी भी नहीं पता, नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपेयर कर रहे हो और हो सकता है दो सालों बाद प्रिपेयर करना हो आप लोगों ने, तो जीएस कोर्स के साथ जाएंगे आप, थियरी कोर्स, क्योंकि बेसिक्स क्लियर करने बहुत ज़रूरी हैं आपके। समझ आया? तो दीज आर द आपके पार्ट हैं जो हमारे कोर्सेज हैं। थैंक यू सो मच। और बाकी मिलते हैं रात को नौ बजे। और प्लस जो है आ, हमारी जो क्लास होगी कल Current Affairs की होगी और सुबह में, और वो लंबी क्लास होगी, काफ़ी लंबी क्लास होगी, तो उसमें आना मत भूलना, ठीक है। So thank you so much guys, all the very best, good luck, take care, जय हिंद।